नमस्ते दोस्तों, मैं हूं विश्वनाथ और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब आप Customer Engagement करते हैं, Customer Engagement क्या होता है और किस तरीके से किस तरीके से मैं उसको थोड़ा सा आपके लिए डिफाइन करके दूंगा ताकि आपको समझने में आसानी होगा, और कैसे आप Customer Engagement को अगर बेहतर बनाते हैं तो कैसे बहुत ही आसानी से आप ज़्यादा से ज़्यादा customers को कन्वर्ट कर सकते हैं। आपका कन्वर्जन रेशियो भी बढ़ेगा और जब आपका कस्टमर बढ़ेगा तो आपका बिजनेस भी बढ़ेगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपको स्वागत करना चाहता हूँ इस चैनल पे। और जैसे आपको पता है कि StartupYogis में हम मदद करते हैं ताकि आप आसानी से अपने बिजनेस को ग्रो कर सकें, स्टार्टअप के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान सकें। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं, Subscribe कीजिए, लाइक करिए इस वीडियो को और शेयर करिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और उसी के साथ साथ अगर आप हमारे Community को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे आप देख पा रहे हैं कि हमारे Community को आप ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे हम डिस्कस करते हैं एक दूसरे के साथ आप, आपका जो भी बिजनेस में प्रॉब्लम है, क्वेश्चन है, क्वेरी है, जो भी प्रॉब्लम इशू हो रहा है वो आप हमारे इस Community में पूछ सकते हैं। यहाँ पे अगर आप मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा और आप जुड़ के आपका जो भी क्वेश्चन क्वेरी है, हम एक एक प्राइवेट Community है जहाँ पे हम डिस्कस करते हैं कि कैसे आप अपनी सक्सेसफुल बिजनेस को खड़ा कर सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं Customer Engagement के बारे में। Customer Engagement मतलब आपका बोलिएगा, कोई अगर बोलेगा कि Customer Engagement क्या होता है, Customer Engagement अभी आप अगर गूगल में सर्च करते हैं तो आपको मिलेगा कस्टमर के साथ बातचीत करना, उसके साथ इंटरेक्ट करना, उसको समझाना बुझाना। पर मैं आपको बहुत ही सिंपल एक डेफिनेशन देने वाला हूँ, वो ये है कि Customer Engagement, जब एंगेजमेंट या जब कोई भी युद्ध होता है, वॉर होती है, जंग होता है, तो वहाँ पे एंगेजमेंट क्या होता है? आपने कभी आ, सोचा है या समझा है या कभी गूगल किया है? एंगेजमेंट, वॉर में एंगेजमेंट का मतलब होता है कि जब आपका एनिमी कॉन्टैक्ट होता है, मतलब आप जब गोलीबारी करते हैं या युद्ध करते हैं, लड़ते हैं, तो यहाँ पे अगर मैं उस एंगेजमेंट को, वारफेयर का अगर मैं एंगेजमेंट यहाँ पे डालता हूँ, तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, कस्टमर के साथ लड़ रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कस्टमर के साथ हाथापाई करना पड़ेगा, मारपीट करना पड़ेगा, चाकू छुरी लेके जाना पड़ेगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। पर आप जब कस्टमर के साथ एंगेजमेंट कर रहे हैं, that is similar to how you do in a warfare. आपका ऑब्जेक्टिव वारफेयर में क्या होता है कि आप दुश्मन के ऊपर, दुश्मन को जीतना चाहते हैं, वही आपका वारफेयर हो जाता है। उसी तरीके से जब आप Customer Engagement कर, कर रहे हैं तो Customer Engagement में आपका फाइनल ऑब्जेक्टिव क्या है कि कस्टमर को किस तरीके से मैं जीत सकूं, कस्टमर को कैसे मैं, मेरा जो ऑब्जेक्टिव है, मेरा जो इंटेंशन है कि मैं अपना प्रोडक्ट सर्विस उसको सेल करना चाहता हूँ, मैं वहाँ से रेवेन्यू कमाना चाहता हूँ, तो वही आपका Customer Engagement हो जाता है। तो इसी तरीके से आपको Customer Engagement में फोकस करना पड़ेगा। आपको ये करना पड़ेगा, मैं ये नहीं करूँगा चाकू छुरी लेके जाना है, पर आपको फैक्ट्स, डिटेल्स, आपका प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन, ठीक है, कंपटीशन, उसके बारे में सारी जानकारी आपको लेके जानी पड़ेगी, नेगोशिएशन।
ठीक है। और आपका प्राइसिंग, प्राइसिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कितने, आपका कितना खर्चा होता है, किस तरीके से आपका प्रोडक्ट सर्विस आप बेहतर क्वालिटी का प्रोडक्ट सर्विस आप अपने कस्टमर को बेच पाएंगे। तो ये सारे चीज़ें जो हैं आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। और जब भी आप customer engagement कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको उसका मोटिव समझना पड़ेगा, कस्टमर का मोटिव समझना पड़ेगा, वो क्या करने आया है, वो क्या परचेज करने आया है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने आया है या जस्ट पासर बाई है। तो सबसे पहले आपको जो जानना पड़ेगा जब भी आप customer engagement कर रहे हैं तब आपको सबसे पहले चीज़ जो जानना पड़ेगा वो है कस्टमर का मोटिव, ठीक है। कस्टमर का मोटिव जब आप जान लेंगे, आप डायरेक्टली भी पूछ सकते हैं सर आप क्या चाहते हैं, आप क्या अभी अभी लेना चाहते हैं, कुछ दिन बाद लेना चाहते हैं, क्या आपका मोटिव है। तो वो अगर बोलता है कि हाँ मेरा मोटिव है कि मैं अभी लूँगा, दो दिन बाद लूँगा, दस दिन बाद लूँगा, तो मोटिव जानना बहुत ही ज़रूरी है। मोटिव के बाद आप उसको एंगेज करेंगे, आप उसके साथ बातचीत करेंगे, आप उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा आप उसकी डिटेल्स लेंगे। डिटेल्स एज इन कोई भी जब आप प्रोडक्ट या सर्विस बेचते हैं तो वो एक एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। आप वाटर बॉटल खरीदते हैं, पीने मतलब पीने का पानी का बोतल, एक लीटर पानी खरीदते हैं, क्यों? पीने के लिए, क्योंकि आपको प्यास लगी है। So there is a problem that is you are thirsty, आपको प्यास लगी है और उसके लिए आप पानी खरीद रहे हो, ठंडा पानी गर्म पानी डजेंट रियली मैटर। तो और उसी के साथ साथ अगर आप दारू पी रहे हो, ठीक है, दारू में आप कोका कोला मिलाना चाहते हो, जो भी कोल्ड ड्रिंक्स मिलाना चाहते हो, तो आपका प्रॉब्लम क्या है कि दारू जो है वो बहुत ही आपका कड़वा होता है, उसको आप अच्छा बनाने के लिए, मीठा बनाने के लिए आप उसमें डाल रहे हो, तो इसलिए आप कोका कोला खरीदने जा रहे हो। So this is where all it is. अगर आपको गर्मी लग रही है अपने घर में, आप एसी लगाना चाहते हो, आप एसी क्यों लगाना चाहते हो? क्योंकि आपको गर्मी लग रही है। आपका प्रॉब्लम क्या है? आपको गर्मी लग रही है, सोल्यूशन क्या है? एसी लगाना है, तो उसी के लिए आपके पास आया है। So you have to understand what is the problem. अब अगर आपको कस्टमर के प्रॉब्लम के बारे में ही पता नहीं है तो फिर आप वो अगर बोलेगा कि मेरा घर जो है छोटा है, गराज जो है छोटा है, मेरे को छोटी गाड़ी चाहिए जहाँ पे तीन फैमिली मेम्बर को मैं लेके जा सकूँ, और अभी आप उसको एक बड़ा एसयूवी डाल देते हो तो वो लेके तो फ़ायदा नहीं है ना, ना तो वो लेगा और, और आपका यहाँ पे टाइम वेस्ट होगा, आपका यहाँ पे रिसोर्सेज वेस्ट होगा, ना कस्टमर खुश होगा। अगर आप बेच भी देते हो ना कस्टमर आपको गाली देगा आके कि कितना बड़ा गाड़ी दे दिया यार, मेरे गराज में घुसता नहीं है, मेरा तीन लोग हैं, मैं यहाँ पे सात जन का सीटर लेके मैं क्या करने वाला हूँ, भाड़े पे तो मैं चढ़ाने नहीं वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले जो आपको समझना पड़ेगा वो है कस्टमर का प्रॉब्लम। कस्टमर का प्रॉब्लम अगर आप नहीं समझते हैं और आप उल्टा सीधा सोल्यूशन देंगे so it will backfire. You don't want that to backfire. Backfire नहीं होना चाहिए, समझे आप? अगर बैकफायर होता है तो फिर आप धंधा ज़्यादा दिन नहीं कर पाओगे। कस्टमर को चूना लगा के ज़्यादा दिन धंधा नहीं होता है, क्योंकि इंडिया में या हर जगह में इंडिया में ज़्यादातर क्या होता है कि किस तरीके से मैं दूसरे को चूना लगा सकूँ, इसलिए लोगों का एक दूसरे के ऊपर, स्पेशली जब धंधा करते हैं, एक दूसरे के ऊपर भरोसा एकदम नहीं है। कारण यही है कि इतना चूना लगाते हैं कि भाई लोग सोचते हैं कि अरे क्या यार लूंगा, ठगेगा तो नहीं। ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान में रखना है। उसके बाद जब आपका प्रॉब्लम आपने समझ लिया है, आपका प्राइसिंग सब कुछ आपका डिटेल्स में आपने डिस्कस कर लिया है, फिर आ जाता है नेगोशिएशन।
जब भी आप नेगोशिएट कर रहे हैं आपका ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि किस तरीके से मैं फाइनलाइज कर सकूं या मैं उसको क्लोज कर सकूं। आपका फाइनल ऑब्जेक्टिव यही है कि किस तरीके से मैं उसको क्लोज कर सकता हूँ। तो जब भी आप किसी कस्टमर के साथ डील कर रहे हैं, उसका प्रॉब्लम आपने समझ लिया, उसका बजट सब कुछ आपने समझ लिया, उसका जो भी रिक्वायरमेंट है आपने समझ लिया, अभी आपको उसको आपने सोल्यूशन देना है। अगर उसको सही लगा फिर आपका आ जाता है नेगोशिएशन कि कितने दाम में लेंगे, कितने दिन का सर्विस मिलेगा, फलाना फलाना फलाना। इस जगह पे आपका जो एंगेजमेंट है वो आपका उभर के आएगा, आपके जो स्किल्स हैं, सॉफ्ट स्किल्स हैं, वो उभर के आएगा। तो आपको यहाँ पे इस जगह पे फाइनलाइज करना है, क्लोज करना है। आपका ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि किस तरीके से मैं इसको जल्दी से जल्दी क्लोज कर सकूँ ताकि मैं नेक्स्ट कस्टमर तक जा सकूँ। क्लोजर का मतलब ये नहीं कि हर एक डील आपका फॉलो थ्रू होगा, हर एक कस्टमर आपका कन्वर्ट नहीं होगा। हंड्रेड परसेंट कन्वर्शन जो होता है वो कभी नहीं होता, वो सपने में होता है। शायद से आपका सौ कस्टमर में से दस कस्टमर कन्वर्ट हो, बारह कस्टमर कन्वर्ट हो, सात कस्टमर कन्वर्ट हो, आठ कस्टमर कन्वर्ट हो, ये आपका कन्वर्शन रेशियो होता है, कन्वर्शन परसेंटेज होता है। तो ये आपको आप जब धंधा करेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि कौन सा आपके लिए सही है, कौन सा क्या चार्जेस है, जो भी है। जब भी आप उसको फाइनलाइज कर रहे हैं, आपका ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि यहाँ पे थोड़ा सा नजिंग करना पड़ेगा। आपको हमेशा नजिंग नजिंग के माध्यम से कस्टमर को क्लोज करना पड़ेगा। नजिंग मतलब अरे सर क्या हुआ, क्या दिक्कत है, बताइए क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है। क्योंकि जब भी कोई डिसीजन लेना चाहता है, जब भी आपको कोई पैसा देगा तो वो दस बार सोचेगा कि हाँ इस जगह पे अच्छा है, इस जगह पे खराब है। तो यहाँ पे इस जगह पे थोड़ा सा आपको नच करना पड़ेगा, धक्का मारना पड़ेगा, लीजिए ना, लीजिए ना, क्या दिक्कत है, लीजिए ना, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा करके धक्का मार मार के आपको ब्रिज के उस पार लेके जाना है, आपको काउंटर के उस पार लेके जाना है, आपको वहाँ से उसको जो है डील क्लोज करना है, पेमेंट लेना है और सर्विस जो है, प्रोडक्ट जो है उसको डिलीवर करना है। तो इस तरीके से आपको लास्ट में यही कहते हैं एंगेजमेंट जब आप कर रहे हैं कस्टमर के साथ, किस तरीके से जब विन ओवर करेंगे, किस तरीके से विन ओवर करेंगे, ऐसे ही नच करना है, आपको ज़्यादा पुश ही नहीं होना, ज़्यादा धक्का नहीं मारना है, थोड़ा सा नच करना है। लीजिए क्या दिक्कत है, बजट को लेकर प्रॉब्लम है सर, आपके बजट में मैं आपको टेन परसेंट ऑफ दे रहा हूँ, वो अच्छा टेन परसेंट प्राइसिंग में भी ठीक लगा सर, सर्विस में क्या दिक्कत है आपको, कहाँ पे आपको क्वेश्चन हो रहा है, कहाँ पे दिक्कत हो रही है, और फैमिली मेंबर के साथ कंसल्ट करना चाहते हैं, प्लीज़ आप एक बार कॉल कर लीजिए, वीडियो कॉल कर लीजिए, बहुत सारे हमारे पास ऑप्शन है। और अगर आप चाहें तो भाभी जी को मैं बुला लेता हूँ यहाँ पे, आपका एड्रेस मुझे बता दीजिए। सो ऐसे करके आपको थोड़ा सा नच करके मतलब उसको घेरना पड़ेगा। जैसे चक्रव्यूह होता है, चक्रव्यूह में क्या होता है, आस्ते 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 घेरना शुरू करते हैं। आपने साइड से घेरना शुरू किया, घेरना शुरू किया, जो कस्टमर है वो यहाँ पे घेरना शुरू किया, घेरना शुरू किया, और वो बोलेगा कि सर प्राइसिंग, प्राइसिंग ठीक है, सर्विस, सर्विस ठीक है, भाभी जी, भाभी जी को बुला लेते हैं, बच्चों को बुला लेते हैं, यहाँ पे ये बुला लेते हैं, आपके एड्रेस को थोड़ा सा चाय पानी पी लीजिए ना। घेरते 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 उसको आपको घेर लेना है। घेर लेने के बाद कस्टमर देखे अरे भाई मेरे को तो ठीक है लेना है, मैं यहाँ से निकल भी नहीं पा रहा हूँ और सर्विस भी मेरे को अच्छा दे रहा है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि उसको पकड़ के रखना है, किडनैप करना है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, आपको उसको होल्ड करके रखा रखना है। और ऐसे चक्रव्यूह जब आप बना लेंगे ना, वो बोलेगा ठीक है शायद से बंदा अच्छा है, चलो इससे खरीद लेते हैं, और आपका जो है क्लोजर हो जाता है। और इसी तरीके से छोटा डील हो बड़ा डील हो, डजेंट रियली मैटर, पर आपका जो बेसिक जो प्रोसेस है।
ऐसे ही होता है जो भी आप बिजनेस पकड़ो। It can be a billion dollar business, it can be मतलब दस रुपये का भी डील हो सकता है, सौ रुपये का भी डील हो सकता है, दस हज़ार, दस लाख, दस करोड़, सौ करोड़, दस बिलियन डॉलर, कुछ भी हो सकता है। पर बेसिक प्रोसेस ऐसे ही होता है, नेगोशिएशन ऐसे ही होता है। तो जब भी आप customer engagement कर रहे हैं तब आपको ये ध्यान में रखना है कि this is kind of a warfare. तो अगर आप आ, वैसे मेंटालिटी लेके चलते हैं कि नहीं भाई मेरे को करना ही नहीं तो मैं तो मर जाऊँगा, मेरी फिजिकली आप you won't be dead, but आपको ऐसे ही सोचना पड़ेगा जब भी आप धंधा कर रहे हो कि अगर मैं नहीं करता हूँ, अगर मैं इसमें अपना फुल एफर्ट नहीं डालता हूँ, so my business will die. If my business dies then my dreams will die, if my dream dies little part of me will die. So you do not want that. तो इस जगह पे आपको थोड़ा सा इस पर फोकस करना पड़ेगा, थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा ताकि आप आसानी से ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को कन्वर्ट कर सकें and here you can win. तो इसी तरीके से आप customer engagement कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्ट कर सकते हैं अपने कस्टमर को, ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू आप जनरेट कर सकते हैं। सो, ये था आज का वीडियो और ऐसे ही मैं बहुत सारे वीडियोस बनाने वाला हूँ और आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो शेयर, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और हमारे Community को ज्वाइन कीजिए अगर आप हमारे स्पेशल प्राइवेट Community को ज्वाइन करना चाहते हैं। और वहाँ पे इट्स अ पेड सर्विस, आपका मंथली एक सब्सक्रिप्शन आपको लेना पड़ेगा और वहाँ पे आपको जो भी क्वेश्चन क्वेरी है पूछ सकते हैं। आपके बिजनेस रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स है हमारी टीम मैं आपको मदद करूंगा, हमारी Community आपको मदद करेगी। It's a close community, not for everyone. और अगर आपको अपने बिजनेस को बढ़ाना है, सक्सेसफुल करना है, then please join us. Thank you, take care, bye bye, और अगले वीडियो में फिर मिलेंगे।